Hello everyone, welcome back to Blueprint Digital. मेरा नाम तोषी चौधरी है और हम पढ़ रहे थे class twelfth maths chapter ten सदिश बीजगणित। एंड फाइनली आज हमारा शुरू होने जा रहा है सदिशों का गुणनफल। जिस तरीके से सिंपल नंबर्स को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा एक रियल नंबर आता है। जैसे हमने ट्वेंटी को और थर्टी को मल्टीप्लाई कर लिया, सिक्स हंड्रेड आ गया। तो इसको हम ऐसे भी लिख देते हैं, twenty into thirty equals to six hundred. यहाँ पर इस वाले सिंबल में और इस वाले सिंबल में कोई डिफरेंस नहीं होता, लेकिन जब हम सदिशों की बात करते हैं तो इसमें और इसमें डिफरेंस होता है। इन्हीं के ऊपर डिपेंड करता है कि गुणनफल सदिश है या अदिश है। हाँ जी, क्योंकि दो सदिशों को गुणा करने पर जो आपका रिजल्ट आता है वो एक रियल नंबर भी हो सकता है और वो एक सदिश भी हो सकती है। तो इसी के आधार पर सदिशों का गुणनफल दो तरीके का होता है। पहला अदिश गुणनफल, स्केलर प्रोडक्ट। इसका मतलब अदिश गुणनफल क्या है? अदिश गुणनफल वो गुणनफल है जिसमें दो सदिशों की गुणा करने पर जो आपका रिजल्ट आता है वो एक अदिश राशि होती है। इसी तरीके से सदिश गुणनफल क्या है? सदिश गुणनफल वो गुणनफल है जिसमें दो सदिशों की गुणा करने पर एक सदिश राशि ही मिलती है। तो हम पहले बात करेंगे अदिश गुणनफल की। दो शून्येतर सदिशों ए और बी, शून्येतर मतलब नॉन जीरो। अगर आपके पास दो सदिश हैं नॉन जीरो ए और बी, तो उनके अदिश गुणनफल को हम शो करते हैं ए डॉट बी से, यानी ए डॉट बी यानी स्केलर प्रोडक्ट यानी सदिश गुणनफल, इससे निरूपित करते हैं। और इसका मतलब होता है ये, यानी A dot B equals to A का मॉडुलस बी का modulus into cos of theta. Theta क्या है? ए और बी के बीच का कोण जो हमारा ज़ीरो और पाई के बीच में लाई करता है। ध्यान रखिए यहाँ पर जो थीटा है वो ज़ीरो और पाई के बीच में ही होगा। ये भी हो सकता है थीटा, ये भी हो सकता है थीटा, ये भी हो सकता है थीटा, लेकिन अगर इसके आगे बढ़ गया यानी कुछ इस टाइप का हो गया, ये वाला एंगल नहीं हो सकता, क्योंकि उस कंडीशन में क्या होगा, अगर ये हमारा ए है और ये हमारा बी है तो उस कंडीशन में इनके बीच का एंगल ये हो जाएगा, ठीक है, तो वो 180 डिग्री से बड़ा नहीं होगा। तो ए डॉट बी क्या है? A into B into cos theta, जहाँ पर ए और बी क्या है, इनके मापांक है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अगर थीटा की वैल्यू ज़ीरो हो जाए, यानी ए और बी के बीच का जो एंगल है वो ज़ीरो हो जाए, तो क्या हो जाएगा, ए डॉट बी बराबर ए इंटू बी, यानी mod A into mod B, cos zero खत्म हो जाएगा क्योंकि कॉस ज़ीरो की वैल्यू वन हो गई, इसीलिए केवल इतना पोर्शन बचेगा।
ठीक है, इस स्थिति में ए और बी समदिश होंगे। भाई जब एंगल ज़ीरो डिग्री है तो समान दिशा तो उनकी होगी ही, चाहे वो एक लाइन में हो चाहे वो एक लाइन में ना हो। यानी अगर ये ए है, ठीक है, और ये बी है इसी लाइन में, तो ए और बी के बीच का एंगल ज़ीरो डिग्री हो गया। ठीक है, यानी ये वाली कंडीशन आ गई फर्स्ट वाली। या अगर ए हमारा ये है और बी हमारा ये है, तब भी एंगल इनके बीच का ज़ीरो डिग्री है, तब भी ये समान दिशा में है। ठीक है, तो अगर थीटा बराबर ज़ीरो डिग्री है तो ये वाली कंडीशन हो जाएगी ए डॉट बी बराबर दिस, क्योंकि कॉस ज़ीरो की वैल्यू वन हो जाएगी। तो ये आप इसको डायरेक्ट भी यूज कर सकते हैं। सेकंड, अगर थीटा बराबर 180 हो, 180 का मतलब क्या है, एक वेक्टर ऐसे जा रहा है तो दूसरा ऑपोजिट डायरेक्शन में ऐसे जाएगा, यानी ए हमारा ऐसे है तो बी हमारा ऐसे होगा, हो गई 180 डिग्री। या ए हमारा ऐसे है तो बी हमारा यहाँ पर होगा, हो गया 180 डिग्री। ठीक है, तो इस स्थिति में क्या होगा, A dot B equals to minus mod A into mod B. यहाँ पर माइनस आ जाएगा क्योंकि आप जब यहाँ रखोगे cos 180, cos 180 की वैल्यू माइनस वन, तो क्या रिलेशन आ जाएगा, ये वाला रिलेशन आ जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से अगर थीटा हमारा 90 डिग्री हो, मतलब एक वेक्टर ये रहा ए और दूसरा वेक्टर ये रहा बी, 90 डिग्री हो, तो उस कंडीशन में क्या होगा, उस कंडीशन में ए डॉट बी बराबर ज़ीरो हो जाएगा। क्यों, ए डॉट बी बराबर mod A into mod B into cos 90 और कॉस 90 ज़ीरो, जिससे पूरा राइट हैंड साइड ज़ीरो हो गया। यानी अगर हमारा ए डॉट बी ज़ीरो हो तो ए बी के परपेंडिकुलर होगा, या ए बी के परपेंडिकुलर है तो ए डॉट बी ज़ीरो होगा। इस कंडीशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है, क्वेश्चन से बहुत यूज होती है। अगर आपके पास दो परपेंडिकुलर सदिश दिए गए हों, दो लंबवत सदिश दिए गए हों, तो आप डायरेक्टली ये वाली कंडीशन यूज कर सकते हैं, ए डॉट बी बराबर ज़ीरो। या अगर कहीं पर ए डॉट बी बराबर ज़ीरो आ जाए तो आप डायरेक्टली ये लिख सकते हो कि ए बी के परपेंडिकुलर है। आपको क्वेश्चन में प्रूफ करने के लिए दिया भी होता है कि सिद्ध कीजिए कि सदिश ये और सदिश ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर, तो वहाँ पर आप क्या करते हो, वहाँ पर आप उनकी डॉट प्रोडक्ट निकालते हो, अदिश गुणनफल निकालते हो और ज़ीरो प्रूव कर देते हो, तो जो चीज़ आपको चाहिए वो चीज़ प्रूव हो जाती है। ये तो हमने पढ़ लिया A dot B equals to A into B cos theta. ये भी हमें पता चल गया कि ए डॉट बी अगर ज़ीरो है तो ए बी के परपेंडिकुलर होगा, या ए बी के अगर परपेंडिकुलर है तो A dot B equals to zero होगा। इसका मतलब I dot J, J dot K और के डॉट आई ये सभी ज़ीरो होंगे, क्योंकि आई जे के परपेंडिकुलर है, जे के के परपेंडिकुलर है और के आई के परपेंडिकुलर है। इसका मतलब ये वाली चीज़ हो गई।
ठीक है, और साथ में ही जे डॉट आई भी ज़ीरो होगा, के डॉट जे और I dot के भी ज़ीरो होगा। क्यों? क्योंकि अगर आई जे के परपेंडिकुलर है तो जे भी आई के परपेंडिकुलर है, के भी जे के परपेंडिकुलर है और आई भी के के परपेंडिकुलर है। मतलब आई जे के सब के सब एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं और हम इनमें से किन्हीं भी दो की डॉट प्रोडक्ट लेते हैं तो रिजल्टेंट ज़ीरो आएगा, चाहे वो I dot J हो या वो जे डॉट I हो। इसका मतलब कि आप ए डॉट बी निकालो या बी डॉट ए निकालो, एक ही बात है। ठीक है, ये आपका कॉम्यूटेटिव होता है डॉट प्रोडक्ट जो होता है, ठीक है, यानी क्रम विनिमय नियम का ये पालन करता है। जो डॉट प्रोडक्ट होती है वो क्रम विनिमय नियम का पालन करती है। अब बात आती है I dot I, ये कितना होगा? आई और आई के बीच का एंगल ज़ीरो डिग्री, और क्या बताया था, जब एंगल ज़ीरो डिग्री हो तो कॉस ज़ीरो वन हो जाएगा, यानी उस कंडीशन में हमारा क्या रह गया था, ए डॉट बी बराबर ए बी, यानी ए का मॉडुलस इंटू बी का मॉडुलस रह गया था। इसीलिए I dot I कितना हो जाएगा, आई का मॉडुलस इंटू आई का मॉडुलस, ठीक है, cos zero, cos zero one हो गया। आई का मॉडुलस कितना होगा, वन, क्यों? क्योंकि ये यूनिट वेक्टर है। इसी तरीके से ये भी और ये आ गया, यानी I dot I आ गया हमारा वन। इसी तरीके से जे डॉट जे और के डॉट के की वैल्यू भी वन आएगी, यानी आई जे जे के और के आई के बीच में अगर हम डॉट प्रोडक्ट निकालते हैं तो ज़ीरो, और आई आई जे जे और के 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 बीच में डॉट प्रोडक्ट निकालते हैं तो वन। ये देखिए I dot I equals to J dot J equals to K dot K बराबर वन। ठीक है, अब एक चीज और है, अगर आपके पास जो वेक्टर है वो आपको घटक फॉर्म में दिया हुआ है, यानी आई जे के की फॉर्म में दिया हुआ है, माना दो वेक्टर हैं, ये है A one I plus A two J plus A three K, ठीक है, और दूसरा वेक्टर है आपका B one I plus B two J plus B three K. इस कंडीशन में अगर हम ए डॉट बी निकालेंगे तो क्या आएगा, निकालते हैं ए डॉट बी, यानी this dot this, यानी A one I plus A two J plus A three K dot B one I plus B two J plus B three K, ठीक है।
पहले हम इसकी मल्टीप्लाई करेंगे इस पूरे के साथ डॉट प्रोडक्ट, फिर हम इसकी करेंगे इस पूरे के साथ, फिर इसकी करेंगे इस पूरे के साथ, जैसे कि हम सिंपल मल्टीप्लिकेशन में करते हैं। दो तीन नंबर इधर है, तीन नंबर इधर है, तो टोटल नाइन आ जाएंगे, थ्री इंटू थ्री। चलिए कीजिए, ए वन आई और B one I, A one I dot B one I पहला हो गया। उसके बाद A one I dot B two J plus A one I dot B three K plus, अब ए टू जे से कीजिए तीनों की, A two J dot B one I plus A two J dot B two J plus A two J dot B three K. ठीक है, अब इसकी होगी इन तीनों से A three K dot B one I plus A three K dot B two J plus A three K dot B three K. ठीक है, आगे ए वन और बी वन तो हमारे कांस्टेंट हैं, रियल नंबर्स हैं, क्योंकि डायरेक्शन तो ये रही ना आई, तो ये इसका मापांक है। तो माप जैसे सपोज यहाँ पर टू है और यहाँ पर थ्री है, तो टू और थ्री की मल्टीप्लाई तो आराम से हो जाएगी, इनमें कोई दिक्कत नहीं है। कितना हो जाएगा, ए वन बी वन बैठ जाएगा यहाँ। अब बात है डायरेक्शन की, I डॉट आई, क्योंकि जो डॉट प्रोडक्ट है, वेक्टर प्रोडक्ट है, वो हमारी वेक्टर्स के बीच में लगेगी, और वेक्टर क्या बच गया हमारा, ये डायरेक्शन इसमें ही बच गई। ठीक है, यूनिट वेक्टर के बीच में जो हमारे मापांक थे वो हमने साइड में ले लिए। I डॉट आई कितना होता है, I डॉट आई हो गया वन, क्योंकि एंगल बीच का जीरो डिग्री हो गया। ए वन बी टू आ गया यहाँ से, जैसे यहाँ से ए वन बी वन आया था ऐसे यहाँ से आ गया A one B two, A one B two. I dot J, I और जे एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, और परपेंडिकुलर की कंडीशन क्या होती है कि उनकी डॉट प्रोडक्ट ज़ीरो होती है। तो I डॉट जे से ज़ीरो आ जाएगा, जिससे ये पूरा का पूरा मेरा बन जाएगा ज़ीरो। इसी तरीके से जब I डॉट के करेंगे तो यहाँ भी ज़ीरो बैठेगा, ये वाला पार्ट भी ज़ीरो हो गया, ये वाला पार्ट भी ज़ीरो हो गया, जे डॉट आई वाला पार्ट भी ज़ीरो हो गया, जे डॉट जे वाला पार्ट वो हम यहाँ लिखेंगे plus A two B two, A two B two, J dot J यानी वन, plus J dot K वाला ज़ीरो, के डॉट आई वाला ज़ीरो, के डॉट जे वाला ज़ीरो, बचा के डॉट के, यानी यहाँ से कितना आ गया A three B three into one, यानी K dot K equals to one. तो फाइनली हमारा क्या बचा, A one B one plus A two B two plus A three B three, ये बन गया हम, ये आ गया हमारा dot product A dot B का। अब आप देखिए ये जो आपका निकल कर आया है ना रिजल्ट, इसको आप डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास घटक फॉर्म में दिया हुए, दिए हुए हों दो वेक्टर्स, तो आप क्या करेंगे उनकी डॉट प्रोडक्ट निकालने के लिए ए वन बी वन इन दोनों की मल्टीप्लाई कर दीजिए, plus A two B two इन दोनों की मल्टीप्लाई कर दीजिए, plus A three B three इन दोनों की मल्टीप्लाई कर दीजिए, और आपका आंसर, आपको बार बार ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, ये इन जनरल हमने एक बार कर कर देख लिया। ठीक है, अब हम करते हैं अदिश गुणनफल पर रिलेटेड कुछ questions. A equals to three I minus two J plus K तथा B equals to two I plus three J given है और निकालना क्या है ए डॉट बी। देखिए जब आपके पास ए था A one I plus A two J plus A three K और बी था B one I plus B two J plus B three K और हमने ए डॉट बी निकाला था तो कितना आया था A one B one plus A two B two plus A three B three, यही आया था। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस वाले क्वेश्चन में डिटेल में नहीं जाएंगे, इनकी डॉट प्रोडक्ट को फुल्ली नहीं निकालेंगे, सिर्फ ये जो हमारा आया था इसको अप्लाई कर देंगे इस रिजल्ट को, क्योंकि हम एक बार निकालना सीख चुके हैं कि डॉट प्रोडक्ट करने के बाद क्या आएगा। ए गिवन है three I minus two J plus K और बी है two I plus three J, तो ए डॉट बी क्या बन जाएगा, ए वन बी वन यानी थ्री इंटू टू यानी six plus A two B two यानी minus two into minus minus two into three यानी minus six, A three B three one into zero, यहाँ पर आप ले सकते हैं ज़ीरो के, के गिवन नहीं है तो वन इंटू ज़ीरो ज़ीरो हो गया, तो कितना आ गया यहाँ से ए डॉट बी ज़ीरो आ गया। इसका मतलब ये और ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं क्योंकि ए डॉट बी बराबर ज़ीरो आ गया। इस क्वेश्चन में आपसे ये भी पूछा जा सकता था कि सिद्ध कीजिए कि वेक्टर ए और वेक्टर बी एक दूसरे के लंबवत हैं, तब भी आपका ये आ गया तो आप लिख देते आते हैं ए और बी एक दूसरे के लंबवत हैं, सिंपल।
चलिए, यहाँ पर क्या है, a equals to five i minus j minus three k और b equals to i plus three j minus five k। और प्रूफ क्या करना है, सिद्ध कीजिए कि a प्लस बी और a माइनस बी एक दूसरे के लंबवत हैं। हमें किस किस को लंबवत प्रूव करना है, a प्लस बी को और a माइनस बी को। इसका मतलब मैं a प्लस बी और a माइनस बी की डॉट प्रोडक्ट को ज़ीरो प्रूव कर दूं, ठीक है। तो उससे पहले मुझे a प्लस बी और a माइनस बी पता होना चाहिए कि कितना है, तो पहले हम यही निकालेंगे। A plus B five i minus j minus three k plus i plus three j minus five k। कितना आ गया a plus b, five i plus one i six i minus i plus three, sorry minus j plus three j plus two j, और इधर से आ गया minus eight k, six plus two minus eight. इसी तरीके से ए माइनस बी कितना आ जाएगा, मैं यहाँ दोबारा नहीं लिख रही हूँ, सीधा कैलकुलेट करें <clears throat> करेंगे। फाइव आई माइनस आई आ जाएगा हमारा four i minus j minus three j minus four j minus three plus five plus two k। जैसे हमने निकाला a प्लस बी, उसी तरीके से निकाल लिया हमने a माइनस बी, इन दोनों को प्लस और माइनस करके। अब हमें क्या निकालना है, a plus b dot a minus b, यही निकालना है। चलिए डॉट प्रोडक्ट निकालिए, किस किस की, इसकी six i plus two j minus eight k dot four i minus four j plus two k। निकालिए इससे जी जो भी हमने कट किया था, ठीक है। ए वन बी वन यानी इसका कॉफिशिएंट आई का और इस आई का कॉफिशिएंट, यानी six into four twenty four, two into four minus eight, eight into two sixteen minus sixteen, कितना आ गया, ज़ीरो आ गया। अतः हम क्या बोल सकते हैं कि a प्लस बी और a माइनस बी एक दूसरे के लंबवत हैं, ठीक है। इति सिद्धम, प्रूव्ड। किसी सदिश की सदिशों three i minus five j, two i plus seven j और i plus j plus k के साथ अदिश गुणा करने पर गुणनफल क्रमशः माइनस वन, सिक्स और फाइव प्राप्त होते हैं।
वह सदिश ज्ञात कीजिए, यानी कोई अननोन सदिश है जो आपको निकालना है, जिसकी डॉट प्रोडक्ट अगर हम इसके साथ करते हैं तो माइनस वन मिलता है, इसके साथ करते हैं तो सिक्स मिलता है और इसके साथ करते हैं तो फाइव मिलता है। वो सदिश आपको निकालना है। तो पहले मान लीजिए कि वो सदिश कुछ भी मान लीजिए, माना वह सदिश A I plus B J plus C K है। आप यहाँ पर A one I plus A two J plus A three K भी मान सकते हैं, लेकिन ए बी सी ज़्यादा कंफर्टेबल है इसलिए मैंने ये ले लिए। चलिए अब दिस डॉट दिस बराबर माइनस वन, ठीक है, क्या आ जाएगा according to question A I plus B J plus C K dot three I minus five K equals to minus one. Dot product कीजिए, I dot I one हो जाएगा, यानी ए वन बी वन, यानी ए इंटू थ्री यानी थ्री ए। जे वाले की जे के साथ करेंगे, जे वाला है नहीं, जीरो मान लेंगे तो ये वाला पार्ट जीरो हो जाएगा। फिर के वाले पर आते हैं, सी इंटू माइनस फाइव यानी minus five C equals to minus one. ये हमारी एक रिलेशन आ गया फर्स्ट वाली डॉट प्रोडक्ट से। अब सेकंड वाली, A I plus B J plus C K dot, <clears throat> इसको इक्वेशन वन मान लीजिए अब, two I plus seven J equals to six, कितना आ गया two, two A seven B, K वाला part zero equals to six, equation two हो गई। इसके बाद थर्ड वाले से मल्टीप्लाई करते हैं इसी वेक्टर की, A I plus B J plus C K dot I plus J plus K equals to है फाइव, यानी A plus B plus C equals to five. ये हो गई इक्वेशन थ्री। अब हमें क्या करना है, क्योंकि इस सदिश का मान निकालना है, इसका मतलब ए बी और सी के मान निकालने हैं, और यहाँ पर हमारी तीन इक्वेशन आ चुकी है ए बी सी में, इन तीनों को सॉल्व करना है, ए बी सी के मान निकालने हैं और इसमें रख देने हैं और हमारा सदिश आ जाएगा। सॉल्व करते हैं, एक काम करते हैं, ये ए बी सी में इक्वेशन है ना, यहाँ से भी ए का मान निकाल लेते हैं, सी का मान निकाल लेते हैं ए की फॉर्म में, यहाँ से बी का मान निकाल लेते हैं ए की फॉर्म में, दोनों को उठाकर यहाँ रख देंगे, ए में इक्वेशन बन जाएगी। यहाँ से सी कितना आएगा, यहाँ से आएगा फाइव सी बराबर थ्री ए प्लस वन आ जाएगा, five C equals to three A plus one, या फिर सी कितना आ जाएगा three A plus one upon five.
यहाँ से b निकालते हैं, seven b equals to six minus two a, six minus two a, तो b कितना आ जाएगा? Six minus two a upon seven. Equation number two. दोनों की वैल्यूज उठाकर इक्वेशन नंबर थ्री में रख देते हैं, डायरेक्ट रखते हैं, कितना आएगा चलिए लिख देते हैं समीकरण नंबर वन, टू और थ्री से। A as it is, B की जगह आ जाएगा ये six minus two a upon seven plus C की जगह पर आ जाएगा ये three a plus one upon five equals to equals to five. LCM thirty five LCM आ जाएगा, इधर कितना आएगा thirty five a plus five into six minus two a plus seven into three a plus one equals to कितना आ जाएगा थर्टी फाइव इंटू फाइव। ये थर्टी फाइव इधर चला जाएगा राइट साइड में। इसको सॉल्व करते हैं, देखिए कितना आएगा यहाँ से thirty five a plus five six जा थर्टी माइनस फाइव टू ज़ा ten a plus seven three ज़ा twenty one a plus seven equals to five seventeen. ठीक है, thirty five a plus twenty one, thirty five, forty five, fifty five, fifty six और माइनस टेन, फोर्टी सिक्स ए। और इधर कितना बचा आपका thirty seven, thirty plus seven thirty seven, यानी वन सेवेंटी फाइव में से हमें क्या माइनस करना है थर्टी सेवन। यहाँ आएगा एट, इधर आएगा six minus three three one, कितना आ गया वन थर्टी एट। ये देखिए इसको सॉल्व करके आ गया this plus this minus this forty six, और इसको उधर ले जाके माइनस कर देंगे तो थर्टी एट। यहाँ से ए का मान कितना आया one thirty eight upon forty six, forty six three ज़ा वन थर्टी एट। इस ए का मान उठाकर यहाँ रख दीजिए, सी का मिल जाएगा, यहाँ रख दीजिए बी का मिल जाएगा। इक्वेशन टू से <coughs> सी का मान कितना आएगा थ्री इंटू ए यानी three plus one upon five equals to three three जा nine one ten, ten upon five यानी टू आ गया। सी की वैल्यू आ गई तो इसको इरेज कर देते हैं। अब बी की वैल्यू निकालते हैं इक्वेशन नंबर टू से, ये हमने निकाली थी इक्वेशन नंबर वन से।
टू से क्या निकलेगा हमारा, बी निकलेगा, six minus two A, two into three six upon seven, zero आ गया। ए की वैल्यू भी आ गई, बी की वैल्यू भी आ गई, सी की वैल्यू भी आ गई, तो हमारा जो अभिष्ट सदिश है वो कितना हो जाएगा, अभिष्ट सदिश बराबर A I plus B J plus C K, यही था। ए हो गया three I plus B J B zero plus C K plus two K, ये हो गया हमारा अभिष्ट सदिश जो कि हमसे पूछा था। ठीक है, डन। बच्चों आज हमने पढ़ा डॉट प्रोडक्ट यानी स्केलर प्रोडक्ट यानी अदिश गुणनफल, दो सदिशों का अदिश गुणनफल। नेक्स्ट की वीडियो में हम पढ़ेंगे दो सदिशों के बीच का कोण ज्ञात करना, जिसमें हम डॉट प्रोडक्ट की ही हेल्प लेंगे। आपके लिए आज का क्वेश्चन है ये, यदि a बराबर two I plus three J plus four K और b बराबर three I plus two J minus M K हो, दो वेक्टर गिवन है तो आपको m का मान ज्ञात करना है। ठीक है, अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, प्रक्षेप प्लस दो सदिशों के बीच में कोण ज्ञात करना। आपको आज की हमारी वीडियो कैसी लगी है हमें बताएं, अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।